बिहार का ये स्वभाव है कि जो बिहार से स्नेह करता है बिहार उसे उस प्यार को कई गुना करके लोटाता है आज मुझे बिहार विदान सावा परिसर्व में आने वाले देश के पहले प्रधानमद्री होने का सवभागी मिला है मैं इस दे के लिए बिहार के जन जन को रुदै से नमन करता हूँ मुख्यमंत्री जी का स्पीकर महदय का भी रदैस से बहुत बहुत आभार व्यक्तर करता हूँ साथियों मुझे कुछ देर पहले शताब्दी स्मृति स्तंब के लोकारपन का उसर भी मिला ये स्तंब बिहार के गवरव शाली अतीत का प्रतीक तो बनेगा ही साथ ही ये बिहार की कोटी कोटी आकांग्षाओं को भी प्रेणा देगा अब से कुछ दिर पहले बिहार विदान सबा मुझियम और विदान सबा गेस्ताउस का स्छलाने अब भी हुआ है मैं इन विकास कारियों के लिए नितिश कुमार जी और विजय इस्तिना जी को रदेश से बढ़ाई देता है मुझे विदान सबा परिशल के सतावदी पार्क में कल्पतरू के रोपन का भी सुखद अनुभों मिला है कल्पतरू के विशे में माननेता है कि हमारी आशाओं आकांजाओं को पूरा करने वाला ये वरक्षय है लोगतंत्र में यही भूमी का संस्थाओं की होती है मैं आशा करता हूँ कि बिहार विदान सबा अपनी इस भूमी का को इसी निरंत्रा के साथ निभाती रहेगी बिहार और देश के विकात में अपना अमुले योगदान देती रहेगी साथियों बिहार विदान सबा का अपना एक इत्यात रहा है और यहां विदान सबा भवन में एक से एक बड़े और सासिक निर्ने लिए गए आजहनी के पहले इसी विदान सबा से गवर्नर सतेंदर प्रसंद सिना जीने स्वदेशी उद्योगों को प्रोटसाइट करने स्वदेशी चरखा को अपनाने की अपील की थी आजहदी के बाद इसी विदान सबा में जमिन दारी उनमुलन अदिनियम पास हुआ था इसी परंपरा को आगे बढ़ाते हुए नितिश जी के सरकार ने बिहार पंचायती राज जैसे अदिनियम को पास किया इस अदिनियम के जरिये बिहार पहला ऐसा राज बना जिसने पंचायती राज में महिलाओं को पचास प्रतिशन आरख्षन दिया लोग पंत्र से लेकर समाज जीवन तक समान भागिदारी और समान अधिकार के लिए कैसे काम किया जा सकता है ये विधान सभा इसका उदाहरण है आज जब मैं आपसे इस परिसर में विधान सभा भवन के बारे में बात कर रहा हूँ तो ये भी सोच रहा हूँ कि बीते सो वर्ष में ये भवन ये परिसर कितने ही महान व्यक्तित्वों की आवाज का साक्षी रहा है माय नाम अगर लेने जाओंगा तो शायद समय कम पड़ जाएगा लेकिन इस इमारत ने इत्यास के रचईताओं को भी देखा है और खुद भी इत्यास का निर्मान किया है कहते हैं बाणी की उर्जा कभी भी समाप्त नहीं होती इस इत्यासिक भौन में कही गई बातें बिहार के उत्थान से जुड़े संकल्प एक उर्जा बनकर आज भी उपस्तिती है आज भी वो वाणी वो शब्त गूंज रहे साथियों बिहार विदान सभा भवन का इस शतादी उत्थव एक ऐसे समय में हो रहा है जब देश अपनी आजादी का अमरित महुत्सों मना रहा है विदान सभा भवन के सो साथ और देश की आजादी के 75 साथ ये केवल समय का संयोग नहीं है इस संयोग का साजा अतीद भी है और सार्थक संदेश भी है एक और बिहार में चंपारन सत्यागरे जैसे अंदोलन हुए तो वही इस धर्ती ने भारत को लोक्तंत्र के संस्कार और आदर्थ पर चलने का रास्ता भी दिखाया दिखादसकों से हम ये बताने की कोशिश होती रही है कि भारत को लोक्तंत्र विदेशी हुकुमत और विदेशी सोच के कान मिला और हमारे लोग भी कभी कभी ये बाते बोलते हैं लेकिन कोई भी व्यक्ति जब ये कहता है तो वो बिहार के इतिहास और बिहार की विरासत पर परद्रा डालने की कोशिश करता है जब दुनिया के बड़े भूभाग सब्यता और संस्तिती की और अपना पहला कदम बढ़ा रहे थे तब वैशाली में परिश्कुत लोक्तंत्र का संचालन हो रहा था जब दुनिया के अन्य खेत्रों में जनतांत्रिक अधिकारों की समझ विक्सित होनी शुरू होई थी तब लिश्वी और बज्जी संग जैसे गणराज्य अपने सिखर पर थे साथियों भारत में लोक्तंत्र की अवधारना उतनी ही प्राचीन है जितना प्राचीन ये राश्ट्र है जितनी प्राचीन हमारी संस्कृती है हजारों वर्ष पुर्वे हमारे वेदों में कहा गया है त्वाम विशो ब्रनताम त्वाम विशो ब्रनताम राज्जाय त्वाम मिमाहा प्रदीशह पंच देवी अर्थाथ राजा को सभी प्रजा मिलकर स्वयम चुने और विद्वानों की समिधिया उसका निर्वाचन करे ये वेद में कहा गया है हजारों साल पूरे गर्द में कहा गया है आज भी हमारे समिधान में सांसदों विधायकों का चयान मुख्यमंत्री प्रदानमंत्री राश्पति का चयान इसी लोगतंत्रिक मुल्ले पर टिका हुआ है हमारे हाँ लोगतंत्र इसलिए हजारों वर्षों से जिमित है क्योंकि भारत लोगतंत्र को समता और समानता का माध्यम मानता है भारत सहस्तित्व और सवहार के विचार में भरोसा करता है हम सब में भरोसा करते हैं सहकार में भरोसा करते हैं सामंजेश में भरोसा करते हैं और समाज की संगर्दी शक्ती में भरोसा करते हैं इसलिए हमारे वेदों ने हमें ये भी मंत्र दिया है संगच्छत द्वम संवद द्वम संवो मना सी जानता हम अर्फात हम मिलकर चले मिलकर बोले वो एक दूसरे के मनों को एक दूसरे के विचारों को जाने और समझे इसी वेद मंत्र में आगे कहा गया है समानों मंत्रह समीती समानी समानम मना सहचित्तमेशम अर्फात हम मिलकर समान विचार करे हमारी समीतियां हमारी सभाएं और सदन कल्यान भाव के लिए समान विचार वाले हो और हमारे रदय भी समान हो रदय से लोग तंत्र को स्विकार करने की ऐसी विराट भावना एक राष्ट के रूप में बारत ही प्रस्तुत कर रहा है इसलिए मैं जब भी दुनिया में अलग रह जब देशों में जाता हूं बड़े वेश्विक मंचों पर मौझूद होता हूं तो मैं बहुत गर्व से कहता हूं क्योंकि हमारे कान में किसे ने किसी कान से एक सब्द भर दिया गया है हमारी मन की रखना को एक जगा पर स्थगित कर दिया गया है हमें बार बार सुनाया गया है कि we are our largest democracy of the world हम दुनिया की सबसे बड़े लोग कंत्र है और हम भी उसी को स्विकार कर लिया हैं बार बार सुनने के कारण मैं आज भी दुनिया के मच पर जब भी जाता हूँ बड़े गर्व से कहता हूँ कि विश्वें लोग कंत्र की जननी ये भारत है भारत मजर अब डेमोकरसी है और हमने भी और बिहार वासियों ने तो खाट दुनिया में दंका बजाते रहना चाहिए कि वी आर अब मजर अब डेमोकरसी और बिहार की गवरोव साली विरासत पाली में महजूद आइतिहासिक दस्तावेज भी इसके जिवन प्रमार है बिहार के इस वैबव को न कोई मिटा सकता है न कोई छिपा सकता है इस आइतिहासिक इमारत ने बिहार की इस लोकतंत्रिक विरासत को सो वर्षक मजबूत किया इसलिए मैं समझता हूँ कि आज ये इमारत भी हम सभी के नमन की हकदार है साथियों इस भवन के इतिहास से बिहार की वो चेतना जुड़ी है जिसने गुलामी के कालखन में भी अपने जनतांत्रिक मुल्यों को सबापतन नहीं होने दिया इसके निरमार के साथ और उसके बाद जो घटना करम जुड़ा हुआ है वो हमें बार बार याद करना चाहिए किस तरह स्री कृष्ण सीजी ने स्री बाबू ने अंग्रेजों के सामने सर्त रखी थी कि वो सरकार तभी बनाएंगे जब ब्रिक्टी इस हकुमत निर्वाचित सरकार के कामकाज में दखल नहीं देगा कैसे द्वित्य विश्व हुद्वें भारत की सहमती की बिना देश को जौंकने के खिलाब स्री बाबू जी ने सरकार ने इस्तिभा दे दिया और बिहार का हर व्यक्ति इस बात के लिए गर्व कर सकता है इस गटनागरम ने सदेविस संदेश का संचार किया कि बिहार लोकतंत्र के खिलाब कभी कुछ स्विकार नहीं कर सकता और भाई और भेनों हम सभी ने देखा है कि कैसे आज़ाजी के बाद भी बिहार अपनी लोकतंत्रिक निश्चा को लेकर उतना ही अडित उतना ही प्रतिबद रहा बिहार ने आज़ाज भारत को डॉक्टर राजेंद्र प्रजाज के रुपे पहला राष्टपती दिया लोकनाएक जैप्रकाश करपुरी ठाकोर बाबु चजविन राम अनेक वीदे से नेत्रुत्व इस धर्टी पर हुए जब देश में सम्मिधान को कुचलने का प्रयास हुआ तो भी उसके खिलाफ बिहार ने सबसे आगे आकर विरोथ का विदल भूका आपात काल के उस चाहे दोर में बिहार की धर्टी ने दिखा दिया कि भारत में लोक तंत्र को दबाने की कोशिश से कभी भी कामियाब नहीं हो सकती और इसलिए मैं मानता हूँ कि बिहार जितना समर्थ होगा भारत की लोगतांत्रिक शक्ती भी उतनी ही मजबूत होगी बिहार जितना ससक्त होगा भारत भी उतना ही सामर्थवान होगा साथियों आजादी कामियाब भूसओ अग बिहार विजान सपा के सोवर्स का या इत्यासिक अवसर हम सभी के लिए प्रीजी के लिए आत्म विवेचना और आत्म निर्खण का भी संदेश लेकर आया है हम अपने लोक्त्र को जितना मजबूत करेंगे उतनी ही मजबूती हमारी आज़ादी को मिलेगी हमारे अधिकारों को मिलेगी आज 21 सदी में दुनिया तेजी से बदल रही है नई जरुतों के हिसाब से भारत के लोगों की हमारे लुआओं की आशाएं अपेच्छाएं भी बढ़ रही है हमारी लोग तांत्री की ववस्ताओं को इसके हिसाब से तेज गती से कायरे करना पड़ेगा आज जब हम आज़ाजी के 75 साल में एक नए भारत के संकल्प के साथ आगे बढ़ रहे हैं तो इन संकल्पों को आगे बढ़ाने की जिम्मेदारी हमारी संसर और विधान सभाव पर भी है इसके लिए हमें इमान बारी और निस्टा से दिन रात मेहनत करने की ज़रुर्व है देश के सांसक के रुपे राज्य के विधायक के रुपे हमारी ये भी जिम्मेदारी है कि हम लोग तंत्र के सामने आ रही हर चुनोती को मिलकर हराएं पक्ष विपक्ष के भेच से उपर उठकर देश के लिए देश हित के लिए हमारी आवाज एक जुड होनी चाहिए जनता से जुड़े विशयों पर सदन सकारात्मक सम्वार का केंद्र बने सकारात्मक कारियों के लिए हमारी आवाज उतनी ही बुलंद दिखे इस दिशा में भी हमें निरंतर आगे बढ़ना चाहिए हमारे आचरन से ही हमारे देश की लोगतांतिक परिप्रक्वता प्रदर्शिद होती है अर इसलिए दुनिया के सबसे बड़े लोगतांत्र के साथ साथ हमें दुनिया के सबसे परिपक्व लोगतांत्र के रुप में भी खुद को आगे बढ़ाना है साथियों मुझे खुशी है कि आज देश इस दिशा में सकारात्मक बरलाव देख रहा है मैं अगर साउसद की बात करू तो पिछले कुछ वर्षों में साउसद में साउसदों की उपस्तिती और साउसद की प्रोड़क्विटी में रिकार्ड भृतिव हुई है और अभी विजेजी ने भी विदान सभा का ब्योरा दिया सकारात्मक तां गती सिलतां व्यापग रुप से विशों की चर्चा मिरने उसका पूरा ब्योरा दिया साथ यो बैसे सहुसद में भी पिछले बजेट सत्र में भी लोग सभा की प्रोड़क्विटी हंड्रेड नैंटीन प्रोड़क्विटी नाइन प्रोड़क्विटी दर्च की गई यानि देश लगातार नए संकल्पों पर काम कर रहा है लोग तांत्रिक विमर्ज को आगे बढ़ा रहा है और हम सभी जानते हैं कि जब लोग ये देखते हैं कि उन्होंने जिनकर चुन जिने चुनकर वेजा है वो मैनत कर रहा है सदन में उनकी बात गंबीता से रख रहा है तो उनका भी लोग तंत्र पर विश्वास और बढ़ता है ये विश्वास बढ़ाना भी हम सब की जिम्मेदारी है साथियों समय के साथ हमें नए विचारों की जरुद होती है नई सोच की जरुद होती है इसलिए जैसे जैसे लोग बदलता है लोग तंत्र को भी नए आयाम जोडते रहना पड़ता है इन बदलावों के लिए हमें केवल नई नीतियों की जरुद नहीं पड़ती बल्कि पुरानी नीतियों और पुराने कानुनों को भी समय के अनुसार बदलना पड़ता है बीते वर्षों में संसद ने ऐसे करीब पंद्रा सो कानुनों को खत्प किया है इन कानुनों से सामाने मानवी को जो दिक्कते होती थी देश की प्रगती में जो रुकावटे होती थी उनका समाधान हुआ और एगनाया विश्वाद भी पैदा हुआ राज जस्तर पर भी ऐसे कई पुराने कानुन है जो वर्षों से चले आ रहे हैं हमें मिलकर इस और भी ध्यान देने की जरुरत है साथियों दुनिया के लिए 21 सदी भारत की सदी है हम लगातार यह सुनते आए है कई लोगों के मुँँ से सुनते हैं कि लोग बताते रहे हैं तो मैं कहूंगा कि भारत के लिए यह सदी कर्टक्यों की सदी है हमें इसी सदी में अगले पतीस सालों में नए भारत के स्वर्णिम लक्ष तक पहुंतना है इन लक्षों तक हमें हमारे कर्टव्य ही लेकर जाएंगे इसलिए यह पतीस साल देश के लिए कर्टव्य पत पर चलने के साल है यह पतीस साल कर्टव्य भावना से स्वयम को समर्पित करने का कालखंड है हमें स्वयम को अपने लिए अपने समाज के लिए अपने देश के लिए कर्टव्य की कसोती पर कसना होगा हमें कर्टव्य की पराकास्ता को पार करना होगा आज भारत वैश्विक पडल पर जो किर्तिमान सापित कर रहा है आज भारत जिस तेजी से वैश्विक ताकत बनकर उबर रहा है उसके पीछे कोटी कोटी भारत वास्यों की कर्टव्य निष्ठा और कर्टव्य भावना है लोग तंत्र में हमारे सदन जनता की भावनाओं का प्रतिनीदित्व करते हैं इसलिए देश वास्यों की कर्टव में निष्ठा हमारे सदनों और जन प्रतिनीदियों के आच्रन में भी जलक नहीं चाहिए हम सदन में जैसा आच्रन करेंगे कर्टव्य भाव पर सदन के भीतर जितना बल दिया जाएगा देश वास्यों को भी उतनी ही उर्जा और प्रेना मिलेगे एक और महत्वपन बात हमें अपने कर्टव्यों को अपने अधिकारों से अलग नहीं मानना चाहिए हम अपने कर्टव्यों के लिए जितना परिश्रम करेंगे हमारे अधिकारों को भी उतना ही बल मिलेगा हमारी कर्तब ये निश्चाही हमारे अधिकारों की गारण की है इसलिए हम सभी जन प्रतिनिजियों को कर्तब ये पालन का भी संकल्प दोहराना है ये संकल्प ही हमारी और हमारे समाज की सफलता का मार्ग प्रसस्त करेंगे आज जब हम देश के अमरित संकल्पों को लेकर आगे बढ़ रहे हैं तो हमें अपने कर्पे में अपने स्रम में अपने परिश्रम में कोई कमी नहीं छोड़ दी है एक राष्ट के रुपे हमारी एक का हमारी प्रात्विक्ता होनी चाहिए गरीब से गरीब जक्ति का भी जीवन आसान बने दलित, पीडित, शोसित, बंचित, आदिवासित हर किसी को हर जरूरी सुविधा मिले ये हम सभी का संकल्प होना चाहिए आज सब को घर, सब को पाणी, सब को बिजली, सब को इलाज जैसे जिन लक्षों को लेकर देश काम कर रहा है वो हम सब की सामुईक जिम्मेदारी है